हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आपको हमारी यूटूब चैनल पे स्वागत है दोस्तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भोचपुरी इंड़स्टी में तीन जाती वाद सिंगर के बारे में जी हैं दोस्तो जो की अपने अलग अलग जाती के लिए गीत आपको बता दू कि रखलेबानी नईहर में अहिरान के ये एलबम इनका काफी चला और इनको अहिर जाती के लोग काफी सपोर्ट करते हैं और इनका गाना सुनना पसंद करते हैं दूसरी इनकी काफी हिट एलबम की बात करें तो मैं आपको बता दू पावर होला खाली अहि आईरान घाराना का जी हां दोस्तो लभर हुए आहिरान घाराना का ये भी एल्बम इनका काफी चला बात करें तुन्टून यादों के घर के बारे में तो मैं आपको बता दू कि इनका घर बिहार के आरजिले में पड़ता है और ये आरजिला से विलॉंग करते हैं चलिए अब बात कर लेते हैं जिद्धी बॉय चंदन के बारे में जी हां दोस्तों जिद्धी बॉय चंदन जो की कोईरान एक स्टार के नाम से इनको जाना जाता है और भोजपरी इंडेस्टी में आज कौन नहीं है जो इनको कोईरान एक स्टार के नाम से नहीं जान इन्होंने गाया है उस एल्बम का नाम है कोईरी के राज चली जी हां दोस्तों कोईरी के राज चली जैसे एल्बम दिया है बात करें जिद्धी बोय चंदन के घर के बारे में तो मैं आपको बता दू कि यह भी बिहार के आरा जिले से विलोंग करते हैं और यह आरा के रहने वाले हैं और लोग इन्हें कोई रान एश्टार के नाम से जानते हैं चलिए अब बात करते हैं नमबर तीन पे इस्थित पासवान एश्टार तुफान राज के बारे में तो मैं आपको बता दो कि आज तुफान राज पासवान एश्टार किसी पहचान की मोहताज नहीं है ज दोस्तों और ये अलबम इनका वारल गल सिवाने सिंग के साथ आया था लेलेम का जान जी ए पासवान जी एलबम ये काफी वारल हुआ उसके बाद इनकी कुछ हिट एलबम की बात की जाए तो मैं आपको बता दू कि पासवान लभर भी एलबम इनका काफी अच्छा चला है द दोस्तों तीनों SDR में कॉमेंट करके बताइए की किसका गाना आपको पसंद आता है और किसका गाना सुनना आप पसंद करते है तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आय तो हमारे चैनल सस्क्राइब कर लीजे जय हिल जय भोचपुरी समाच